नमस्कार, मैं DrShikaGupta, senior gynecologist, Diva IVF Centre से। आज मैं आपको Poor Ovarian Reserve के बारे में बताना चाहती हूँ। Poor Ovarian Reserve वो लोग अच्छे से समझते हैं जिनको ये दिक्कत है। Poor Ovarian Reserve का मतलब होता है कि लो फर्टिलिटी सिंपल भाषा में, या फिर जिनमें बच्चा होने की कैपेसिटी या बीज होने की ताकत थोड़ी सी कम है। ऐसी प्रॉब्लम डेफिनेटली 35 इयर्स के बाद, 35 साल की उम्र के बाद ज़्यादा होती है, पर लेकिन यंग एज में भी आजकल कम उम्र की गर्ल्स में भी काफ़ी कॉमन है। इससे दिक्कत क्या होती है? कम फर्टिलिटी। इसको हम दूसरी भाषा में, साइंटिफिक लैंग्वेज में, जैसे जिन पेशेंट्स को ये प्रॉब्लम होती है उनको पता है, उनको AMH, AntiMüllerianhormone नाम का एक टेस्ट होता है जो कि काफ़ी लो होता है। जनरली लेस देन 1.5 वाले पेशेंट्स लो फर्टिलिटी में आते हैं। लो फर्टिलिटी से पेशेंट्स को क्या-क्या दिक्कत हो सकती है? लो फर्टिलिटी वाले पेशेंट्स को ऐसा नहीं है कि नेचुरल प्रेगनेंसी नहीं हो सकती, बट लेकिन दूसरे पेशेंट के कंपैरिजन में चांसेस कम होते हैं। Second important thing about low fertility, जो लो फर्टिलिटी वाले पेशेंट्स हैं, अगर स्पेशली उनकी एज ज़्यादा है और उनको निसंतानता की तकलीफ़ है और काफ़ी टाइम से ट्राई करने के बाद गर्भ नहीं ठहर रहा है और वो टेस्ट ट्यूब बेबी का इलाज कराने के लिए आए हैं, तो लो एएमएच में पेशेंट के नंबर ऑफ़ एग्स कम बनते हैं। जनरली हम poor ovarian reserve less than 5 eggs को, लेस देन 4 एग्स को हम Poor Ovarian Reserve बोलते हैं। तो Poor Ovarian Reserve में अगर हमें आईवीएफ में कम नंबर ऑफ़ एग्स मिलेंगे तो chances of pregnancy are also less, क्योंकि हम पेशेंट को प्रेग्नेंट होने का मौका कम बार दे सकते हैं। जितने ज़्यादा एग्स रहते हैं तो हमारे पास उतने ज़्यादा भ्रूण होते हैं और उतना ज़्यादा पेशेंट का प्रेग्नेंट होने का चांस बढ़ जाता है। जिन लोगों को एज भी ज़्यादा होती है, यंग एज में तो कई बार क्या होता है, दो ही एग्स मिले, दो ही एम्ब्रियोज मिले और पेशेंट कंसीव हो गए, क्योंकि यंग एज के जो एग्स होते हैं वो ज़्यादा हेल्दी होते हैं और प्रेग्नेंट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, मिसकैरेज के चांसेस कम होते हैं। पर लेकिन अगर पेशेंट की एज ज़्यादा है तो ये सभी रिस्क बढ़ जाती हैं और पेशेंट का प्रेग्नेंट होने का चांस भी generally in IVF less than 35% रहता है। दूसरा, लो Ovarian Reserve होता क्यों है? बहुत बार प्राइमरी होता है। प्राइमरी मतलब पेशेंट को कोई बीमारी नहीं होती और ऐसे ही Ovarian Reserve नेचुरली उसका कम होता है, लो फर्टिलिटी नेचुरली। और कभी-कभी सेकेंडरी मतलब in response to certain diseases, कुछ बीमारियों की वजह से ऐसा हो जाता है। कॉमनली ऐसी कौन सी बीमारियां होती हैं जो Ovarian Reserve को इफ़ेक्ट करती हैं? वन इज़ endometriosis, सबसे कॉमन endometriosis है। Endometriosis से ओवरी डैमेज हो जाती है और Ovarian Reserve कम हो जाता है। सेकेंड इज़ ओवरी में किसी और तरह की गांठ, अलग एंडोमेट्रियोमा के अलावा, जैसे काफ़ी कॉमनली लोगों में डर्मोइड सिस्ट होती है। डर्मोइड सिस्ट अगर पेशेंट surgery कराता है तो उसके बाद थोड़ा सा ही ओवेरियन टिश्यू बच जाता है, और अगर पेशेंट को दोनों साइड हो गई तब तो बहुत मुश्किल है। दोनों साइड में अगर हो जाती है तो काफ़ी सिस्टेक्टमी मतलब ऑपरेशन के दौरान उसके ओवरीज में से काफ़ी हिस्सा निकल जाता है और उसका Ovarian Reserve कम हो जाता है। कई बार पेशेंट को मान लो अगर यंग एज में कैंसर हो गया और उसकी एक साइड की ओवरी निकल गई, या अगर आपने सुना हो ओवेरियन torsion, ओवरी अपनी ही जगह पे घूम जाती है। ज़्यादातर पंद्रह से पच्चीस साल की लड़कियों को ओवेरियन torsion होता है और ओवेरियन torsion में क्योंकि ब्लड सप्लाई ओवरी को बंद हो जाती है तो ओवरी का नेक्रोसिस और ओवरी का डैमेज होता है और फिर उसे surgery करके निकाल देना पड़ता है, क्योंकि अगर नहीं निकालते तो पेशेंट को infection और उसकी मरने का भी खतरा होता है। तो ओवेरियन torsion से अगर ओवरी डैमेज हुई हुई होती है तो भी वो एक साइड की ओवरी पेशेंट की निकल जाती है। एक साइड की ओवरी अगर पेशेंट की निकल जाएगी, एक ही साइड की बची, तो डेफिनेटली वो पेशेंट की ओवरऑल फर्टिलिटी को इफ़ेक्ट करेगी। फिफ्टी परसेंट कम हो गई, जो हमारे पास एग्जिस्टिंग फर्टिलिटी थी उसमें से अगर एक ओवरी निकल जाएगी तो आपकी फर्टिलिटी सीधा सीधा फिफ्टी परसेंट कम हो जाती है। तो ये सब कारणों की वजह से पेशेंट्स को लो ए एम एच या फर्टिलिटी लो हो जाती है। अब रूटीन केसेस में हम क्या कर सकते हैं और आईवीएफ में क्या-क्या कर सकते हैं। रूटीन केसेस में ये होता है कि अगर हमारे पास लो ए एम एच का पेशेंट आता है तो हम उसे बहुत लंबे टाइम दवा दे दे के दे दे के खींचते नहीं हैं कि साल डेढ़ साल ट्राई कर लिया, नहीं हुआ, फिर ये कर लिया, वो कर लिया, रुक गया, टाइम वेस्ट कर दिया, ऐसा नहीं है। इन पेशेंट्स को जनरली मेरा प्रोटोकॉल ये रहता है कि थ्री टू फोर मंथ्स पहले मेडिकल ट्रीटमेंट कर लो, उसमें नहीं हुआ तो दो आई यू आई साइकिल कर लो, और अगर उसमें भी नहीं हुआ तो आईवीएफ हम उन पेशेंट्स में कर सकते हैं। आईवीएफ करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि अगर हमने टाइमली आईवीएफ नहीं किया इन पेशेंट्स को तो इन पेशेंट्स की नंबर ऑफ़ एग्स कम मिलेंगे और पेशेंट को डोनर एग से आईवीएफ करवाना पड़ जाता है, जो कोई भी नहीं चाहता, सभी अपना जेनेटिक बच्चा चाहते हैं। अब आईवीएफ की बारी आई तो क्योंकि इन पेशेंट्स में आईवीएफ में भी चांसेस कम होते हैं तो हम इन पेशेंट्स में क्या कर सकते हैं। इन पेशेंट्स में कॉमनली ड्यूओस्टिम डबल स्टिमुलेशन किया जाता है, क्योंकि नंबर ऑफ़ एग्स मिलने के चांसेस कम रहते हैं। तो पहले एक बार इंजेक्शन्स लगाए, एग्स निकाले, एम्ब्रियोज़ बनाए, उनको फ्रीज़ कर लिया, मान लो एक ही एम्ब्रियो मिला, फिर उसके बाद दोबारा अगले महीने फिर से इंजेक्शन्स लगाए, फिर से एम्ब्रियोज़ बनाए और उनको फिर से फ्रीज़ कर लिया। तो मान लो ऐसे दो बार करने से अगर पेशेंट के दो या तीन एम्ब्रियोज़ भी मिल जाते हैं, तो अगर हम उन दो तीन एम्ब्रियोज़ को ट्रांसफ़र करते हैं तो जो पेशेंट का इनिशियल प्रेग्नेंट होने का चांस बीस से पच्चीस परसेंट होता है, it may go as high as forty to forty five percent. And we have seen such cases conceiving by dual stimulation, and it is an established technology nowadays uh, in IVF for patients having low ovarian reserve. Low ovarian reserve वाले पेशेंट्स का Ovarian Reserve इम्प्रूव करने के लिए भी कुछ मेडिसिन्स अभी साइंस में आ गए हैं, तो उनको मेडिसिन्स को खाने से दो चार महीने एग्स का नंबर इम्प्रूव हो जाता है। जैसे अगर मान लो मुझे दो ही मिलने वाले होते हैं तो मैं उनको एक दो महीने पेशेंट्स को खिला देती हूँ तो उनके दो की बजाय चार से पाँच मिल जाते हैं। और पेशेंट को थोड़ा बहुत होलिस्टिक थेरेपी, योगा, एक्सरसाइज और फूड पेशेंट को ध्यान रखने के लिए बोलते हैं, वेट लॉस करने के लिए बोलते हैं। तो if all these things are taken care of, then I would say कि such patients can also attain uh, results as good as 40-45%. तो I would suggest कि अगर आपका AMH लो है तो please don't ignore and please consult an infertility and IVF specialist rather than uh, stretching the treatment unnecessarily. Thank you.